क्वेश्चन है, एक त्रिभुज में PQR में S एक बिंदु है जो कि भुजा QR पर इस प्रकार स्थित है कि एंगल QPS जो है एंगल PSR का वन बट वन बाई टू है। तो यहाँ पर आपको बताना है एंगल QPR 78 डिग्री है, एंगल PRS 44 है, तो एंगल PSQ का माप आपको ज्ञात करना है। सबसे पहले जो यहाँ पर टर्म है इसको मैं समझा देता हूँ। देखो अगर मैं टू को यहाँ पर लाऊंगा तो ये हो जाएगा two Q P S equals to ये हो जाएगा वन पी एस आर। और हम जानते हैं कि अगर इसके बटा में यहाँ करेंगे तो वैल्यू जो होती है इंटरचेंज हो जाती है। इसका मतलब ये लिखा गया है कि PSR जो है वो दो गुना है किसके, QPS के। आई होप ये चीज़ आप समझ पाए होंगे, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ से ट्रायंगल को फॉर्म करते हैं। अगर मैं यहाँ से एक ट्रायंगल लेता हूँ, एक मैं यहाँ से एक ट्रायंगल लेता हूँ प्यारा सा, इसका मैं नामकरण कर देता हूँ। ये है P, ये है Q और ये है आपका R। और इसमें बोला गया है कि S एक बिंदु है QR पर है, S एक बिंदु QR पर है, कहीं पर भी हो सकता है। और यहाँ से एक लाइन को मैं ड्रॉ करके इसको मिला लेता हूँ, जो कि हमें क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये बोला गया है। देखिए इसको मैं क्या करता हूँ, यहाँ से ड्रॉ कर लेता हूँ। आप ये मत समझिएगा कि 90 डिग्री है, ठीक है, ये बिल्कुल आप मत समझिएगा, क्योंकि कहीं पर ये इसको बाइसेक्ट नहीं कर रहा है, मतलब कि बराबर भागों में नहीं बांट रहा है, ये हमसे नहीं बोला गया है। ओके, अब यहाँ से देखिए, अब यहाँ पर एंगल, एंगल PSR कितना है, अगर मैं इसको थीटा मानूँ तो ये टू थीटा हो जाएगा, और ये QPS कितना है, QPS, ये एंगल अगर थीटा है तो ये एंगल कितना है, यहाँ पर दो गुना है ना, ये हो जाएगा टू थीटा। मैंने आपको समझाया है कैसे हुआ। अब यहाँ से देखो एंगल QPR यानी कि पूरा एंगल जो है, ये पूरा का पूरा एंगल कितना दिया गया, 78 डिग्री दिया गया है। उसके बाद एंगल PRS यानी कि ये वाला एंगल जो है हमें दिया गया है कितना, 44 डिग्री दिया गया है। तो एंगल PSQ का माप हमको ज्ञात करना है, यानी कि जो एंगल हमें ज्ञात करना है वो ये जो ये एंगल आपको दिखाई दे रहा है ना, इसी एंगल को हमें फाइंड करना है, इसी एंगल को हमें क्या करना है, फाइंड करना है। कैसे करेंगे देखिए, अब यहाँ पर हम जो थ्योरम इस्तेमाल करने वाले हैं angle exterior, exterior bisector angle का हम यहाँ से उपयोग करेंगे। देखिए अगर मैं इसको थीटा मान लूँ, इस यहाँ पर ये थीटा है ही, तो और ये इसका जो एक्सटीरियर एंगल कौन सा है, इसका एक्सटीरियर एंगल यहाँ पर ये दिखाई दिया, ये एक्सटीरियर एंगल है। ये टू थीटा कब होगा, इन दोनों थीटा का हम योग करेंगे, जोड़ेंगे तो ये टू थीटा होगा, राइट। इसका मतलब ये हुआ कि अगर हम मैं आपसे ये कहूँ ये थीटा और ये थीटा, अगर मैं दोनों को ऐड कर दूँ तो ये हो जाएगा टू थीटा यहाँ से निकल कर आ जाएगा, क्योंकि ये इसका एक्सटीरियर बाइसेक्टर एंगल है। और यहाँ से देखो ये अठहत्तर डिग्री है पूरा का पूरा, ये पूरा का पूरा चौवालीस डिग्री है। अगर मैं इनको ऐड करूँ तो कितना हो जाएगा 122, और 180 में से अगर 122 को माइनस करूँ तो ये कितना हो जाएगा अंठावन डिग्री।
इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर थीटा की वैल्यू आ गई कितनी, अंठावन डिग्री। अगर थीटा की वैल्यू अंठावन डिग्री आ गई तो हमें ये जो एंगल है PSR वाला, यहाँ पर टू थीटा है यानी कि दो गुना है, तो अंठावन का दो गुना कितना होता है, 116 होता है। इसका मतलब ये हुआ कि जो ये एंगल आपको दिखाई दे रहा है टू थीटा के वैल्यू पर आ जाएगा कितना, 116 डिग्री। इतना तक बात क्लियर हो रही है, आई होप इतना तक बात आपको क्लियर हो रही होगी। अब हमें ये एंगल पता चल गया, ये एंगल भी पता चल गया, पर हमको फाइंड करना है जो ब्लैक वाला आपको दिखाई दे रहा है ये एंगल हमें फाइंड करना है। अब चूंकि हम जानते हैं कि टोटल ट्रायंगल का अगर कोई यहाँ पर एक लाइन है, ठीक है, इस सर्किल पर हम, सॉरी इस स्ट्रेट लाइन पर अगर मैं यहाँ से यहाँ तक खींचूँ तो ये पूरा के पूरा 180 डिग्री होता है। कितना, 180 डिग्री होता है। और ये एंगल हमें कितना दिया गया, 116 डिग्री। और ये पूरा का पूरा लाइन अगर हम एंगल को यहाँ से ड्रॉ करूँ तो ये हो जाएगा 180। मैं इसको मिटा देता हूँ, देखो अगर मैं यहाँ से यहाँ तक लाइन ड्रॉ करूँ तो पूरा का पूरा 180 डिग्री होगा। और ये एंगल आपको जो मैं यहाँ पर ड्रॉ कर रहा हूँ ये 116 डिग्री है, तो अगर मैं 180 में से 116 को माइनस कर दूँ तो क्या हमको ये जो एंगल हमको दिखाई दे रहा है क्या इसका वैल्यू हमें पता नहीं चल जाएगा? बिल्कुल पता चल जाएगा। कितना हो जाएगा, अगर 180 में से हम 116 का माइनस करूंगा, 180 में से 116 को, तो ये कितना हो जाएगा आपका 4 हो जाएगा। और ये कितना हो जाएगा आपका ए, 7 में से गया छः, चौंसठ डिग्री। जो ये वाला एंगल होगा कितना, चौंसठ डिग्री होगा। और यही हमसे पूछा गया है ना, बिल्कुल आसान क्वेश्चन था। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा।